तो आपको काफ़ी दिनों से अगर देखा हो तो भारत के खिलाफ किसी भी अंपायर ने कोई भी गलत डिसीजन नहीं लिया, तो आपके इस इंतज़ार का खात्मा हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, भारत के खिलाफ एक बेतुका सा, एक अटपटा सा काफ़ी खराब डिसीजन थर्ड अंपायर ने, जी हाँ दोस्तों, अंपायर ने नहीं बल्कि थर्ड अंपायर ने दिया है। Hardik Pandya दरअसल खेल रहे थे, बैटिंग कर रहे थे, तब बॉल कीपर के दस्तानों में गई और अचानक बेल्स नीचे गिर गई। जैसे कि आप, मैं आपको स्क्रीनशॉट्स भी दिखा रहा हूँ, बेल्स गिर गई, जिसके बाद थर्ड अंपायर के पास डिसीजन गया। थर्ड अंपायर ने कुछ देर तो चेक किया, लेकिन उससे दिख मतलब उनको दिख नहीं रहा था कि गेंद स्टंप्स के ऊपर से जा रही है। और दरअसल जो न्यूजीलैंड के कप्तान और कीपर है टॉम लैथम का जो ग्लोव्स है वो स्टंप्स को थोड़ा सा छुआ है, जिसकी वजह से वो बेल्स गिरा हुआ था। लेकिन अंपायर का कहना यह है कि बॉल स्टंप को छू के गई है, जिसकी वजह से ये जो बेल्स है ये गिरी है। और अगर आप साफ-साफ अगर स्क्रीनशॉट्स में देख पा रहे हैं तो यहाँ पर बॉल्स छूने का कोई मतलब कोई भी रीज़न ही नहीं था, क्योंकि मेरे ख्याल से काफ़ी ऊपर से गई है स्टंप के गेंद, जो जिससे कि आपको फोटो में दिख भी रहा है, जिसके वजह से कोई मुझे शक, मुझे तो कोई शक है ही नहीं कि थर्ड अंपायर ने गलत डिसीजन दिया है। लेकिन इतना ही नहीं दोस्तों, जो कमेंट्री कमेंट्री वाले क-, क-, बोलते हैं कि कभी वो ज़्यादा कुछ अंपायर के खिलाफ बोलते नहीं है, लेकिन उन्होंने तक कह दिया कि आज ये काफ़ी गलत फैसला हुआ, जबकि थर्ड अंपायर को और भी फुटेज देखने चाहिए थे और, और भी थोड़ा टाइम ले सकता था अंपायर डिसीजन देने के लिए। लेकिन पता नहीं अंपायर ने क्या सोचा और क्यों Hardik Pandya को आउट दे दिया। अगर आप ये, अगर आपको कहीं भी हाईलाइट्स अगर देखने मिले तो आप भी कहेंगे कि काफ़ी बेतुका सा डिसीजन था, काफ़ी ख़राब डिसीजन था। मतलब दोस्तों, अगर ये अगर फुटेज कोई बच्चा भी देख ले, अगर जिसे क्रिकेट समझता हो, वो भी कह देगा कि ये not out है। लेकिन फिर भी थर्ड अंपायर ने ये डिसीजन क्यों दिया, किस तरह से दिया, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो I hope आपको वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए, और चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूले। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।